जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel best study point में। दोस्तों आज हम SSC GD में इकतीस एक दो हज़ार तेईस को पूछे गए प्रश्नों को देखेंगे। इसके पहले मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए देर न करते हुए हम शुरू करते हैं। आज जो पहला प्रश्न मेरे पास आया था वो था, चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को जोखिम भरे कामों में नियुक्त नहीं किया जा सकता है, ये किस अनुच्छेद के तहत है? तो ये अनुच्छेद चौबीस के तहत है। चलिए अब कुछ रिलेटेड प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों। अनुच्छेद सत्रह, अनुच्छेद सत्रह के तहत छुआछूत को समाप्त करना है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन, छत्तीस से इक्यावन में नीति निर्देशक तत्व का वर्णन किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका अनुच्छेद इक्यावन के ए, इसमें मौलिक कर्तव्य का वर्णन है। और अगर आपको पूछ दे कि अनुच्छेद मौलिक कर्तव्य कहाँ से लिया गया है, तो ये रूस से लिया गया है, और मौलिक अधिकार अमेरिका से लिया गया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों और दूसरा प्रश्न देखते हैं कि दूसरा प्रश्न क्या आया था। तो दूसरा प्रश्न है आपका, पल्लव वंश राजवंश की राजधानी कहाँ थी? तो पल्लव राजवंश की राजधानी कांचीपुरम इसका सही आंसर था दोस्तों। ठीक है, ये अब इससे रिलेटेड पॉइंट देख लेते हैं। चौहान वंश की स्थापना तो वासुदेव ने किया था। नेक्स्ट पॉइंट है आपका राष्ट्रकूट वंश की स्थापना तो ये दंतिदुर्ग ने किया था। नेक्स्ट पॉइंट है आपका पाल वंश के संस्थापक तो गोपाल थे। दोस्तों आप लोग रिलेटेड पढ़ के जाइए, बहुत फायदा होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और तीसरे प्रश्न को देखते कि क्या आया था। तो तीसरा प्रश्न जो आपका आया था वो था, एक मिनट दोस्तों, कि किस संविधान संशोधन में अनुसूचित जाति और जनजाति के आरक्षण की अवधि दस वर्ष के लिए बढ़ाया गया? तो ये है एक सौ चारवां संविधान संशोधन। और दोस्तों संविधान संशोधन हमेशा पूछ रहा है, मैं हमेशा बार बार बोलता हूँ रिलेटेड पढ़ के जाइए। तो अब रिलेटेड पॉइंट देख लेते हैं। एक सौ एकवां संविधान संशोधन, इसके तहत जीएसटी से ये संबंधित है। एक सौ एकवां संविधान संशोधन जो है सो जीएसटी से संबंधित है। नेक्स्ट पॉइंट आपका एक सौ दोवां संविधान संशोधन, ये पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा इसमें दिया गया। नेक्स्ट पॉइंट आपका एक सौ तीनवां संविधान संशोधन, इसमें आर्थिक रूप से कमजोर अनारक्षित यानी जनरल वर्ग जो है, ठीक है, वर्गों को दस परसेंट आरक्षण यानी ई डब्ल्यू एस जो बना करके देना है, ठीक है, गवर्नमेंट जॉब में दस परसेंट जो है सो छूट मिलेगा। ठीक है, आप लोग को पता ही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं चौथा प्रश्न क्या आया था। चौथा प्रश्न था दोस्तों गोलमेज सम्मेलन। प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब हुआ? तो प्रथम गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ तीस को हुई थी और कहाँ हुई थी? तो लंदन में हुई थी।
अब इससे रिलेटेड देख लेते हो दोस्तों, दूसरा गोलमेज सम्मेलन 1931 में और तीसरा पूछ देते 1932 ईस्वी में। नेक्स्ट पॉइंट आपका, गांधी जी ने दूसरा गोलमेज सम्मेलन में सिर्फ भाग लिए थे, ठीक है। तीन गोलमेज सम्मेलन हुआ जिसमें गांधी जी ने दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे। नेक्स्ट पॉइंट है, अगर आपको पूछ दे कि तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले व्यक्ति थे तो आम्बेडकर, बी आर आम्बेडकर और तेज बहादुर सप्रू, यही जो दोनों थे, यही जो है सो तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न क्या आया था। अगला प्रश्न आया था आपका, हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? तो हरित क्रांति की शुरुआत जो 1965 से अड़सठ ईस्वी के बीच हुई थी। सॉरी दोस्तों, ये जो सो बच लिखा गया बीच की जगह, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, हरित क्रांति की जनक है तो नॉर्मन बोरलॉग है। नेक्स्ट पॉइंट है कि अगर आपको पूछ दे हरित क्रांति का प्रभाव सबसे अधिक पड़ा तो ये गेहूं के उत्पादन पर, पर पड़ा था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और छठे प्रश्न को देखते हैं कि छठा प्रश्न क्या आया था। तो छठा प्रश्न था, जम्मू कश्मीर के दूसरे उपराज्यपाल कौन है? तो दूसरा उपराज्यपाल जो है जम्मू कश्मीर का मनोज सिन्हा है। और अगर आपको देखिए दूसरा पूछा था, पहला जरूर पूछेगा, कोई ना कोई सेट में पूछेगा दोस्तों। तो जम्मू कश्मीर के पहले उपराज्यपाल थे तो गिरीश चंद्र मुर्मू थे। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों और देखते हैं अगले प्रश्न को। सातवां प्रश्न था आपका, नागालैंड की पहली महिला राज्यसभा सदस्य कौन बनी? ये प्रश्न आया था। तो इसका सही आंसर होगा फगनो कोन्याक, ठीक है। अब नागालैंड के कुछ देख लेते हैं लोक नृत्य। लोक नृत्य हमेशा पूछ रहा है दोस्तों। तो नागालैंड के लोक नृत्य है चोंग, चोंग नृत्य, कुमी नागा नृत्य और खैबा नृत्य। चलिए दोस्तों, मेरे पास जो आया प्रश्न उसका मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ठीक है। तो क्या है कि अगर आप मेरे चैनल पे अगर नए हो और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब कर लें। Thank you.